और ये अब हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया। अब हमें गलत तो नहीं कर दिया इस वीडियो पे क्लिक करके? ऐसा तो नहीं लग रहा आपको कि आपने इस वीडियो पे क्लिक करके गलत कर दिया, क्योंकि थंबनेल तो बहुत ही ऐसी दिखा रखी थी कि पता नहीं क्या ही है। और अब अंदर आपको ये सिंपल सी वीडियो में ऐसे बैठा हुआ हूँ, ऐसा सब बैकग्राउंड है मेरा और मैं ऐसे बैठा हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन यही है जो एक्चुअल है। मैं आज आपको वही चीज़ बताने वाला हूँ कि जैसे आपने थंबनेल देख के क्लिक किया और अंदर ये बिल्कुल सिंपल सी वीडियो है, तो आप वैसे ही थंबनेल्स कैसे बना सकते हो, क्योंकि वीडियो कैसी भी हो लेकिन उसकी अगर जो थंबनेल है वो बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग है तो लोग उस पर क्लिक जरूर करते हैं, लोग उसको देखने की कोशिश करते हैं। तो इंट्रोडक्शन दे दूं पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देव सलोनी और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई यूट्यूब वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो को और ज़्यादा इंप्रेशंस, क्लिक थ्रू रेट जो है वो कैसे बढ़ा सकते हो, कि जैसे आपकी वीडियो का अगर इंप्रेशन पड़ता है तो उसके ऊपर क्लिक ज़्यादा हो, उसके लिए आप एच डी थंबनेल्स कैसे बना सकते हो। तो आज की वीडियो में हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे चलते हैं, जहाँ पे मैं आपको एक थंबनेल बना के दिखाता हूँ Picsart के अंदर कि आप कैसे एक इंटरेस्टिंग थंबनेल बना सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर, जो कि एक बहुत ही एच डी और अच्छी थंबनेल होगी जो आप यूज़ करके अपने व्यूज़ बढ़ा सकते हो। तो अभी हम मेरे मोबाइल फ़ोन में आ गए। यहाँ पे हमें ना ये Picsart जो है, Picsart को ओपन करना है। Picsart को ओपन करते ही यहाँ पे अलग अलग चीज़ें आ जाएंगी, edit a photo, edit a video, make a collage, background, apply effect. तो आपको क्या करना है, एडिट बैकग्राउंड पे जाना है या फिर एडिट फोटो पे जाना है, किसी पे भी जा सकते हो। आप फ्री फोटो ले सकते हो या तो यहाँ से आप फ्री इमेज में जाओगे तो यहाँ से जैसे आप बैकग्राउंड ले लो कोई भी, वाइट बैकग्राउंड जैसे मैंने ले लिया तो वाइट बैकग्राउंड में मेरे को अलग अलग कलर की बैकग्राउंड्स आ गए। इनमें से आप कोई भी चाहो तो चूज़ कर सकते हो। जैसे अभी पबजी का चल रहा है तो यहाँ से आप अगर पबजी का बैकग्राउंड लोगे, पबजी लिखोगे तो देखो यहाँ पे पबजी से रिलेटेड इमेज आ जाएंगी। अगर आप इसमें वीडियो एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पे भी आप वीडियो एडिट कर सकते हो और ये इमेज वगैरह आप यूज कर सकते हो। सिंपली हम यहाँ पे एक नॉर्मल बैकग्राउंड लेंगे, जैसे वाइट बैकग्राउंड मैंने सर्च किया है तो वाइट बैकग्राउंड आ गया, या फिर जैसे ये ब्लू है ये हम ले लेते हैं। कुछ कहीं पे भी आप थंबनेल एचडी बना सकते हो। आज मैं आपको वो चीज़ बताने वाला हूँ। नॉर्मली तो आप बनाते ही हो, लेकिन मैं यहाँ पे आपको यही बताऊंगा कि आप कैसे एचडी, आपको एचडी thumbnail कैसे बना सकते हो। तो आपको सिंपली क्या करना है, मैं दोबारा बैक करके इसको बताता हूँ। ये हमने ले लिया, उसके बाद आपको जाना टूल्स में। टूल्स में जाने के बाद क्या होता है कि कई बार आप थंबनेल बना लेते हो लेकिन आप फिर वो थंबनेल बड़ी छोटी हो जाती है तो पूरी वीडियो में आ नहीं पाती। तो आपको नीचे सिंपली दिखाई दे रहे होंगे स्क्वायर और ये इंस्टाग्राम का लोगो आ गया, फेसबुक का आ गया, लास्ट में आपको मिलेगा यूट्यूब का। तो आप यूट्यूब वाले पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका यूट्यूब का यहाँ पे लोगो जो साइज़ है वो मिल जाएगा। आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका ये ऐसे यूट्यूब वाला साइज़ आ जाएगा। जब आप जो भी लिखोगे वो आपका यूट्यूब की वीडियो में ही दिखाई देगा। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे जाना है, जैसे ये वाली वीडियो है इसकी थंबनेल हमें बनानी है। जो अभी वीडियो आप देख रहे हो ये वाली थंबनेल है, मैं अभी यही थंबनेल इस पर बनाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे एच डी थंबनेल बना सकते हो, क्योंकि मैंने इसकी थंबनेल अभी बनाई नहीं है, अभी आपके सामने ही बना के मैं अपलोड करूँगा इस थंबनेल को।
तो उसके लिए क्या करना है आपको, आपको सिंपली यहाँ पे पहले लेना है टेक्स्ट। यहाँ पे आप हम कुछ इंटरेस्टिंग सा लिखते हैं, जैसे एच डी थंबनेल, ये लग रहा है कुछ इंटरेस्टिंग सा, हम इसको सिंगल लाइन में कर देते हैं। उसके बाद आप इसको बड़ा कर दीजिए और तो ये हो गया आपका एच डी थंबनेल्स। तो हम इसको डबल में लेंगे, आपको और ज़्यादा क्रिएटिव बनाना है तो हम इसको ऐसे एच डी थंबनेल्स कर देंगे। थंबनेल करने के बाद आपको यहाँ सिंपली टेक्स्ट में जाना है, आप इसका टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हो, कुछ और टेक्स्ट भी आप और तरीके का यहाँ पे कर बना सकते हो। अगर आपको कोई अच्छा सा और टेक्स्ट दिखाई देता है, आपको लगता है कि कुछ और अलग आपका हो सकता है, तो अभी हम यहाँ से अलग करके देखते हैं। हम अभी यहाँ पे सिंपल ही रखते हैं इसको, और मुझे नहीं लगता कि कोई सिंपल से ज़्यादा, या उनमें से अलग-अलग जो भी आपको लगता है इंटरेस्टिंग वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी हम ये वाला सिलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम इसको वाइट ही रखते हैं या हम इसको रेड कर देते हैं। ठीक है, अभी आपको ये थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन आप देखते रहिए मैं क्या करता हूँ। उसके बाद आप एक फ़ोटो ऐड कीजिए, फ्री बैकग्राउंड में जाइए, वाइट बैकग्राउंड यहाँ पे सिलेक्ट करके ये वाइट बैकग्राउंड पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद इसको ऐड कर दीजिए। ऐड करने के बाद इसको क्रॉप कर लीजिए, ये इमेज ले लेंगे इसको हम यहाँ से, ट्रिक्स हैं ये, ये ट्रिक्स वैसे नहीं आपको पता लगेंगी। देखो यहाँ से अभी हम इसको बड़ी करके और इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, इसको सीधा कर देते हैं। अब इसको एच डी, इसको अप ले लेंगे, जो ऊपर लेयर है लेयर पे मूव अप करके हम इसको इसके ऊपर ले आएंगे। एच डी भी मेरे को लगता है कि अलग से होना चाहिए। अभी हम क्या करते हैं कि एच डी को काट देते हैं और यहाँ पे थंबनेल्स आपकी आ जाएंगी। थंबनेल्स को यहाँ थोड़ा सा नीचे ला के इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे हम और यहाँ पे थंबनेल्स लगा देंगे और इसको यहाँ से कम कर देंगे। अभी क्या किया है मैंने, उसके बाद आपको क्या करना है, शैडो पे जाना है। शैडो पे जाने के बाद आपको ब्लर को थोड़ा सा कम कर देना है और यहाँ से ओपेसिटी को बढ़ा देना है, ब्लर कम कर। उसके बाद पोजीशन पे जाना है, पोजीशन आपको इसकी कम कर देनी है और वर्टिकल में कलर भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो इसका चाहो तो, लेकिन हम कलर यही रखेंगे इसका। इसकी पोजीशन को हम थोड़ा सा नीचे की तरफ ज़्यादा कर देते हैं और इसको थोड़ा सा इसके साथ मिला देते हैं, बस। अब ये हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ पे एच डी और लिख देंगे एक अच्छा सा एच डी हम यहाँ पे रख देते हैं, अलग से हमारा दिखाई देगा एच डी बना हुआ। एच डी का हम यहाँ से शैडो लगा देते हैं, एच डी की ब्लर को कम कर देते हैं, एच डी की शैडो बढ़ा देते हैं और पोजीशन जो है वो थोड़ी सी आगे करके इसको और ऊपर कर देते हैं एच डी को, जिससे कि अलग से दिखेगा एच डी। तो अब हमें क्या करना है, शेडो को, कलर को थोड़ा सा हम चेंज कर सकते हैं, इसका कलर हम दूसरा रख सकते हैं एच डी का। ब्लैक हमारा डार्क ब्लैक अच्छा नहीं लग रहा है हमें, तो हम इसको चेंज करके कोई और कलर यहाँ से देखते हैं। आपको इसके ऊपर टाइम देना पड़ेगा। आपको अगर वीडियो बनाने में आप अगर आधा घंटा लगा रहे हो तो आधा घंटा आपको thumbnail बनाने में लगाना होगा, क्योंकि तभी लोग आपकी thumbnail पे क्लिक करेंगे अगर आपकी thumbnail अच्छी होगी तो। हम ऐसा करते हैं, इसका कलर ब्लैक कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसकी thumbnail का, इसका कलर ब्लैक करके और शेडो का कलर हम वाइट कर देते हैं और पोजीशन इसकी चेंज कर देते हैं हम शेडो की। ये देखिए अभी आपका एच डी जो है वो दिखाई दे रहा है, लेकिन मेरे को कलर इसका एच डी का ब्लैक अच्छा नहीं लग रहा है। thumbnail का कलर हम यहाँ से चेंज करके कुछ और कर देते हैं। ये, ये बिल्कुल अच्छा लग रहा है, H D thumbnails in five minutes. और अब हम इसको यहाँ नीचे लगा देते हैं। इसका भी हम बैकग्राउंड चेंज करेंगे। बैकग्राउंड के लिए हम इस पर दोबारा से इमेज ऐड करते हैं, फिर इमेज में जाके ग्रीन के लिए हम ये ले सकते हैं। तो अभी हम इसको क्रॉप कर लेते हैं नीचे की तरफ। नीचे की तरफ हमने ग्रीन को क्रॉप कर दिया है। तो अभी हमारा जो है ये, इसको हम मूव डाउन कर देंगे और ये यहाँ पे ये अब बिल्कुल एक नंबर की thumbnail लग रही है। अब हम इसमें अगर अपनी फ़ोटो ऐड करना चाहें तो पहले हम इसको जो ग्रीन है इसकी शेडो हम जनरेट कर देते हैं, थोड़ी सी ब्लर थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं और इसकी पोजीशन थोड़ी सी हम अंदर की तरफ कर देते हैं, बस दैट. ये मैंने फ़ोटो ले ली है। इस फ़ोटो को मैं यहाँ पे ऐसे करके ऐड कर देता हूँ। अब हम इस फोटो की जो कलर ग्रेडिंग है उसके ऊपर हमें थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। हम इसको एडजस्ट करते हैं, जो फोटो का कंट्रास्ट है वो हम थोड़ा सा कम कर देते हैं, जिससे कि ये इसके साथ मैच करने लग जाए। हम इसकी क्लियरिटी थोड़ी सी बढ़ा देते हैं
और ह्यू में जाके हम थोड़ा सा इसको सेम रखेंगे, ह्यू चेंज करना। इसके शैडो थोड़ी सी कम कर देते हैं, जिससे कि इसके साथ मैच होने लग जाए, और हाईलाइट को हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं बस। उसके बाद हम ब्राइटनेस जो है इसकी ऑलरेडी बहुत बड़ी है, ब्राइटनेस हम इसकी कम कर देते हैं। अब हम इसकी शैडो बढ़ा देते हैं, अपनी जो इसकी शैडो को ब्लर कम कर देते हैं और ओपेसिटी बढ़ा देते हैं और पोजीशन जो है वो इसकी हम सेट कर देते हैं थोड़ी सी।
और ये अब हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया। अब हम एक Picsart का स्टिकर इस पर लगा देते हैं, जिससे कि पता रहे कि ये कहाँ से बना है। तो हम Picsart का जो लोगो है वो इसके अंदर एक अच्छा सा लगा देते हैं, जिससे कि ये और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा और अच्छा भी दिखेगा। तो अभी हम यहाँ पे Picsart का लोगो बना देते हैं और ये Picsart जो लिखा हुआ है ये हम लोगों के नीचे रख देंगे। तो ये हमारी जो thumbnail है वो तैयार हो चुकी है बिल्कुल। और अब हम इस thumbnail को सेव कर देते हैं।
और यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं। आपको जो थंबनेल बनानी है तो आपको थंबनेल बनाने के टाइम पे इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, जिससे कि आपकी जो थंबनेल है वो बिल्कुल क्रिएटिव और अच्छी लगे और कोई अगर उसको देखे तो उसके ऊपर क्लिक करे और उसको अच्छा लगे देखने के बाद। तो आपको ऐसी थंबनेल देख के सारी चीज़ें चलती हैं और जो बेसिक रूल है वो यही होता है। कहीं भी आप जाओगे आपको यही लाइन सुनने को मिलेगी, कहीं इंटरव्यू में जाओ या किसी और दोस्त से मिलो या किसी बंदे से या बंदी से, किसी से मिलो, तो हमेशा यही बोला जाता है कि जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है वो लास्ट इंप्रेशन होता है। तो वीडियो जब आप देखते हो किसी की, आप भी तो किसी की वीडियो पे क्लिक करते हो, उस टाइम ये सोचा करो कि ऐसा क्या है कि आपने इसकी वीडियो के ऊपर क्लिक किया। कभी सोचा है कि ये थंबनेल ऐसी है कि आप, बहुत सारी ऐसी थंबनेल्स आती हैं जब आप वीडियो देखते हो तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे मैंने थंबनेल देखी कि बस क्लिक कर दूं, उस भी थंबनेल के ऊपर आप क्लिक कर देते हो। कुछ इंटरेस्टिंग होता है ना आपके मन का जो आपको अच्छा लगता है वो उसमें कुछ अगर इंटरेस्टिंग है तो आप पक्का उस थंबनेल के ऊपर क्लिक करते हो। मेन यही रहता है। जैसे अभी इस वीडियो की थंबनेल थी वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग थी मेरे हिसाब से। देखो मैंने अच्छी बनाई थी, अब आपको अच्छी लगी नहीं लगी हो तो आप कमेंट करके बताओगे। तो मैंने तो अपनी तरफ से बहुत अच्छी थंबनेल बनाई ये सोच के कि ये थंबनेल बहुत अच्छी होगी और आपको अच्छी लगेगी। उसके अलावा भी ये सारी थंबनेल्स जो है मेरी वीडियोस की हैं, ये भी आप देखो, आपको मे भी अच्छी लगे थंबनेल्स, क्योंकि ये मैंने ये थंबनेल्स भी यही सोच के बनाई है कि मेरी वीडियोज़ के ऊपर लोग क्लिक करेंगे। कई बार क्या होता है कि वीडियो भी मैटर करती है, मैं ये मना नहीं कर रहा कि वीडियो मैटर नहीं करती, लेकिन जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है जब आपकी वीडियो व्यूज़ में जाएगी, इंप्रेशंस में जाएगी, तो सबसे पहली बात होती है उसकी थंबनेल, उसको देख के ही लोग उसके ऊपर क्लिक करते हैं। आपने पूरी की पूरी वीडियो देख ली है थंबनेल की जो मैंने अभी आपको बताई है, अगर पसंद आई तो लाइक कर दो। उसके बाद की बात सुनो कि तो मेन बात जो है वो ये है कि जब आप थंबनेल्स बनाते हो तो उसकी जो कलर ग्रेडिंग है उसके कलर्स ऐसे होने चाहिए अट्रैक्टिव कि जैसे आप उन वीडियोज़ को देखो, जैसे उसका आप फ्रंट देखते हो तो देखते ही आपका जैसे मन करता है क्लिक करने का। आप अपनी जो थंबनेल बनाते हो एक बार आप खुद सोचना उस थंबनेल को ऐसे देख के कि क्या ये थंबनेल देखने के बाद मेरे को अच्छा लग रहा है, क्या मेरे को लग रहा है कि इस थंबनेल के ऊपर मुझे क्लिक करना चाहिए या थंबनेल मेरे लिए ज़रूरी है, या ये वाली वीडियो जो है इस वीडियो को मुझे देखना चाहिए। जो आप थंबनेल किसी और की देख के जैसे क्लिक करते हो तो आप खुद भी अब अपनी जब वीडियो की थंबनेल बनाते हो तो उसको एक बार देखना कि क्या अगर लोग इस वीडियो को देखेंगे तो क्या वो इसके ऊपर क्लिक करेंगे थंबनेल देखने के बाद। अगर आपको लगता है कि हाँ लोग इस थंबनेल को देख के इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डेफिनेटली आपका काम हो गया, आप उस थंबनेल को लगा सकते हो और आपके व्यूज़ धीरे धीरे बढ़ जाएंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है, और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, VANDE MATRAM.